Hello guys, how are you? I am Nandlal and you are watching your favorite channel UP WALE SIR। तो स्टूडेंट्स, आज जैसे कि मैं थंबनेल पर दिखाया हूँ कि coordinate geometry के 10 ऐसे क्वेश्चन जो यूपी बोर्ड में आना ही आना है, ये 10 क्वेश्चन के बाहर कोई क्वेश्चन नहीं है। तो स्टूडेंट्स, अगर एग्जाम में नहीं आया तो मैं गारंटी दे के साथ कहता हूं कि मैं channel पे पढ़ाना छोड़ दूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन कि वृत्त के वृत्त के व्यास के सिरे ए और बी है। मान लीजिए कि कोई वृत्त है, इसका एक व्यास का सिरा ए है, एक बी है, जिसका निर्देशांक दिया हुआ है ए का माइनस टू माइनस सेवन और बी का दिया है वन और माइनस इलेवन। ठीक है, ये इसका केंद्र है, व्यास पे ही इसका केंद्र होता है। तो कह रहे हैं कि वृत्त की त्रिज्या बताना है, मतलब कि ये ओ है वृत्त का केंद्र और ये आपकी त्रिज्या बताना है यहाँ से आर, और वृत्त का केंद्र का निर्देशांक बताना है, मतलब कि ये है। अब स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम इसका केंद्र ज्ञात करेंगे। तो ए बी का ये सेंटर है, केंद्र, तो यहाँ पे मध्य बिंदु का निर्देशांक का फार्मूला लगेगा, है ना। तो यहाँ पे मध्य बिंदु का निर्देशांक होता है, तो मैं लिखूंगा कि ओ का निर्देशांक पहले हम निकालेंगे बराबर x one plus x two by two और y one plus y two by two equal to x one y one x two y two. तो यहाँ पे एक्स वन है minus two plus x two है one by two comma y one है माइनस सेवन और वाई टू है माइनस इलेवन, तो यहाँ प्लस है तो ये माइनस हो जाएगा बाई टू। अब students minus two plus one minus one by two और ये हो जाएगा माइनस एटीन बाई टू, तो मैं डायरेक्ट लिख देता हूँ माइनस नाइन। ठीक है, इसमें माइनस एटीन होगा अठारह बटा दो, तो नौ माइनस में होगा। ठीक है, अब जब स्टूडेंट्स ये केंद्र का निर्देशांक हमारा निकल गया माइनस वन बाई टू और माइनस नाइन, तो अब ये दूरी निकालना है ओ ए ओ बी या ओ ए, है ना। तो ओ ए ओ बी के बीच की दूरी कोई भी आप निकालेंगे तो सेम ही आएगा। ठीक है, तो मैं निकालता हूँ ओ ए या ओ बी का निर्देशांक। चलिए, तो मैं अब निकालूंगा दो बिंदुओं के बीच की दूरी से ओ बी का निर्देशांक, ओ बी के बीच की दूरी।
बीच की दूरी बराबर फार्मूला है x one minus x two का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर इक्वल टू, यहाँ देखिए अब इसके लिए x one y one x two y two, ठीक है, तो इसके में हो जाएगा आपका एक्स वन कितना minus one by two minus x two, देखिए यहाँ पे वन है का whole square plus y one, y one यहाँ पे माइनस नाइन है और वाई टू देखिए माइनस इलेवन है, ये माइनस है, ये भी प्लस हो जाएगा इलेवन का। तो यहाँ पे देखिए minus two minus one minus two minus three by two, minus three by two का होल स्क्वायर और ये इलेवन में से टू जाएगा कितना, नाइन जाएगा टू का whole square under root equal to ये हो जाएगा नाइन बाई फोर और प्लस फोर, यहाँ पे कितना हो जाएगा ट्वेंटी, सिक्सटीन और plus nine twenty five by four equal to five by two इकाई। तो आप इसको बहुत सही तरीके से, ठीक तरीके से इसको सीख लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा स्टूडेंट्स दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन भी बहुत बेहतरीन और बढ़िया है। कह रहे कि y का मान ज्ञात कीजिए जिसके लिए बिंदु P टू माइनस थ्री तथा Q टेन y के बीच की दूरी दस दस मात्रक है। मतलब कि ये P है जिसका पॉइंट है टू माइनस थ्री और एक Q है जिसका है टेन और Y, उसके बीच का दस मात्रक ये दिया हुआ है, ठीक है। तो ये बीच की दूरी जब दिया होता है तो बीच की दूरी का फार्मूला लगा दीजिए। तो बीच की दूरी मान लीजिए पी क्यू बराबर under root x one minus x two का whole square plus y one minus y two का होल स्क्वायर, ये हो गया टेन और ये बीच की दूरी टेन दिया है, P Q x one y one x two y two, तो ये हो जाएगा हमारा टू माइनस टेन का होल स्क्वायर और ये हो जाएगा माइनस थ्री माइनस वाई का होल स्क्वायर। तो इसका दोनों साइड से स्क्वायर कर दीजिए ताकि ये अंडर रूट हट जाए। तो यहाँ पे हम करेंगे हंड्रेड बराबर दोनों का स्क्वायर कर दिए, दोनों साइड का वर्ग करने पर लिख देंगे और दो में से दस जाएगा कितना हो जाएगा माइनस आठ का होल स्क्वायर और ये हो जाएगा y minus y minus three का होल स्क्वायर। अब यहाँ पे क्या करेंगे कि हंड्रेड बराबर sixty four equal to minus y, देखिए थोड़ा समझ लीजिए, इसको हम लिख सकते हैं, इसको y प्लस थ्री का भी होल स्क्वायर लिख सकते हैं, क्योंकि माइनस कॉमन ले लेंगे इसमें से और माइनस का स्क्वायर प्लस हो जाएगा तो हम इसको प्लस में भी लिख सकते हैं। एक बार इसका कंसेप्ट समझ लीजिए। अगर माइनस वाई माइनस थ्री है होल स्क्वायर है तो हम क्या करेंगे कि अंदर में ही माइनस वाई का माइनस कॉमन ले लेंगे तो ये हो जाएगा प्लस थ्री और इस टोटल का होल स्क्वायर है, तो ये जो माइनस है तो इसका होल स्क्वायर हो जाएगा, तो ये हो जाएगा प्लस, तो बच जाएगा y प्लस थ्री का होल स्क्वायर। तो हम माइनस वाले को दोनों अगर माइनस है तो इसको हम प्लस में भी लिख सकते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट, अ, समझ, समझ होना चाहिए इसके लिए, ठीक है। अब क्या करेंगे कि इसको लाके इधर माइनस कर देंगे, इसको हम हटा रहे हैं। चलिए, तो ये हंड्रेड में से सिक्सटी फोर जाएगा तो कितना हो जाएगा थर्टी सिक्स बराबर y प्लस थ्री का होल स्क्वायर, ठीक है। अब चाहेंगे तो हम डायरेक्ट यहीं से y प्लस थ्री निकालेंगे तो ये जो स्क्वायर है ना इसमें अंडर रूट आ जाएगा थर्टी सिक्स, तो ये हो जाएगा y plus three is equal to हो जाएगा कितना प्लस माइनस सिक्स। देखिए जब अंडर रूट से निकलता है ना तो हम इसको प्लस माइनस में लिखते हैं, तो y की जो वैल्यू होगी, हाँ एक बार प्लस ले लेंगे एक बार माइनस ले लेंगे, टेक इन पॉजिटिव, तो यहाँ पे y plus three equal to six, तो y इक्वल टू हो जाएगा थ्री, और एक बार निगेटिव लेंगे जब तो y plus three equal to minus six, तो y equal to minus six minus three, y equal to minus nine. तो ये दोनों स्थिति में इसका वैल्यू बहुत आसानी से निकल जाएगा। तो स्टूडेंट्स इस बात को ध्यान में रखना है कि कोई भी क्वेश्चन को जल्दीबाजी में नहीं करना है, धीरे-धीरे करना है, समझ के करना है और आराम से, इतना टाइम पर्याप्त होता है कि आप आराम से पूरे प्रश्न को आसानी से कर पाएंगे। चल तीसरा देखते हैं कि उस बिंदु का निर्देशांक ज्ञात करें जो बिंदु माइनस वन और सेवन तथा फोर और माइनस थ्री को मिलाने वाली, मान लीजिए कि यहाँ पे कोई P और Q है, को मिलाने वाली रेखाखंड, मिलाने वाली रेखाखंड दो संबंध तीन के अनुपात में काटती है। मान लीजिए कि ये दो है, ये तीन है, ये टू रेशियो थ्री में काट रही है। इस पॉइंट का निर्देशांक बताना है आपको आर का। ये मैं मान लेता हूं कि इसका निर्देशांक एक्स वाई है, ठीक है। कह रहे हैं कि दो बिंदु को मिलाने वाली जो रेखाखंड है, मैं उस बिंदु का निर्देशांक बताना है जो दो रेशियो तीन में काट रही है। इस मतलब कि यहाँ से दो और ये तीन, यही एम वन एम टू है। ये विभाजन फार्मूला है, है ना। तो x बराबर होता है, x बराबर M one X two plus M two X one बटा M one plus M two. ध्यान रखें, आपको फार्मूला लिखने का तरीका भी बताया था, एक बार और समझ लीजिए कि जब दोनों फार्मूला याद नहीं है तो यहाँ पे हम क्या करेंगे कि M one, M one plus M two, M one plus M two लिख देंगे। एम वन के जगह पर एक्स टू माने ये वन टू, और एक्स टू के जगह पर एम टू के जगह पे वन, वन के जगह पे टू कर देंगे। इसी तरह से वाई के जब लिखना होगा तो M one plus M two और बटा M one plus M two, और एम वन की जगह पे यह वाई टू और ये वाई वन कर देंगे। तो बहुत आसानी तरीके से, आसान तरीके से इसको हम कर पाएंगे। चलिए x बराबर, अब x का क्वाड्रेंट निकाल रहे हैं। एम वन, देखिए ये है एम वन, ये है एम टू, तो M one two into X two, देखिए X one Y one, X two Y two, X two four plus M two three, X one minus one by M one plus M two, two plus three, तो एक्स इज इक्वल टू ये कितना हो जाएगा एट, अब minus three by five equal to five by five equal to one. ठीक है, इसी तरह से हम दूसरा निकाल देंगे, y equal to M one two Y two minus three plus M two three Y one, Y one यहाँ से seven by two plus three equal to minus six plus twenty one by five equal to कितना हो जाएगा fifteen, fifteen by five equal to कितना हो गया थ्री। अतः एक्स वाई जो आर का निर्देशांक है, आर का जो निर्देशांक है वो हो जाएगा हमारा, आर कितना है एक्स वाई है तो आर हो जाएगा एक्स के जगह पे वन और वाई के जगह पे थ्री, तो आर आपका निर्देशांक निकल जाएगा। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, इसको आप लोग बहुत ध्यान से करते रहिएगा। ठीक, चलिए स्टूडेंट्स, इसमें से सबसे जो बेहतरीन क्वेश्चन है वो अब मैं आप लोग के सामने प्रस्तुत किया हूँ कि यदि बिंदु, यदि बिंदु A X Y B one two C two one से बने एक त्रिभुज ए बी सी, ये है A B C, A B C, A X Y B one two और सी कितना है टू वन से बने जो त्रिभुज है का क्षेत्रफल दिया है, मतलब इसका एरिया दे दिया है आपका कितना सिक्स वर्ग मीटर वर्ग इकाई। तो सिद्ध करना है कि x plus y equal to fifteen. तो देखिए स्टूडेंट, जब एरिया दिया है तो हम एरिया का फार्मूला लगाएंगे और एरिया का फार्मूला हम लगा के इसको सॉल्व करेंगे। ठीक है, एरिया होता है त्रिभुज ए बी सी का एरिया बराबर वन बाई टू ब्रैकेट में, देखिए अब यहाँ पे एरिया का फार्मूला लिखने में बच्चे बहुत ज़्यादा मिस्टेक करते हैं, तो आज वो मिस्टेकिंग सब खत्म कर दूंगा। ठीक है, ध्यान से देखिए, देखते रहिए। क्या करना है, यहाँ पे एक्स वन लिखना है, एक ब्रैकेट बनाना है, यहाँ पे एक्स टू एक ब्रैकेट प्लस एक्स थ्री एक ब्रैकेट। ठीक है, यहाँ इतना काम करने के बाद क्या करना है एक बार और समझ लीजिए, ये शायद बाहर निकल गया होगा तो थोड़ा सा एक बार और आपको मैं कंफर्म करा देता हूँ। Area is equal to one by two यहाँ लिखना है, एक्स वन ब्रैकेट बनाना है प्लस एक्स टू एक ब्रैकेट बनाना है, एक्स थ्री एक ब्रैकेट बनाना है। ठीक है, अब थोड़ा चक्र पे ध्यान दीजिए, यहाँ पे ये है ऐसे चक्र चलता है, y one y two y three, चक्र बनाइए। अब एक्स वन की जगह पे वाई वन को छोड़ दीजिए और वाई वन छोड़ने के बाद ये चक्र कैसे चल रहा है, y two minus y three, तो ये हो गया y two minus y three. इसके बाद एक्स टू जब है तो वाई टू को छोड़िए। अब ये चक्र कह रहा है कि y three minus y one, y three minus y one. अब कह रहा है कि एक्स थ्री, तो वाई थ्री को छोड़िए, y one minus y two, y one minus y two. इतना करने के बाद स्टूडेंट्स अब आराम से आप इस पे वैल्यू रख के सॉल्व कर लीजिए। यहाँ पे आपका छः दिया है, one by two bracket x one. अब देखिए x one y one, x two y two, x three y three. तो एक्स वन याद रखिए, ये पेंसिल से इसको लिख लीजिएगा, एक्स वन है, x, x one y one है, एक्स टू वाई टू है, एक्स थ्री वाई थ्री है। तो x one, x one x, y two minus y three मतलब कि two minus one plus x two, x two means one, y two y three minus y three minus y one, तो ये हो गया one minus y plus x three, x three मतलब टू, यहाँ पे y one minus y two, y one minus y two मतलब कि वाई माइनस टू ब्रैकेट बंद। अब ये टू है, इसका क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, यहाँ पे तिरछा जाएगा, ये बारह हो गया। अब इसको तोड़ दीजिए, देखिए दो में से एक जाएगा, एक हो जाएगा तो सिर्फ एक्स बचेगा, प्लस देखिए यहाँ पे वन माइनस वाई है, कोस टूटेगा वन से तो कोई डिफरेंस नहीं आएगा। अब plus two y minus four, अब क्या करेंगे कि इसको सॉल्व कर देंगे थोड़ा सा, ठीक है। आ, ये दोनों को इधर लाता हूँ मैं, ट्वेल्व ये माइनस है प्लस है माइनस, ये माइनस है प्लस फोर, यहाँ पे एक्स, ये टू वाई में से वाई जाएगा प्लस वाई, ठीक है। तो अब इसमें हम क्या करेंगे कि x plus y equal to, इसको हम इधर लिख देंगे, इस पूरे को उधर कर देंगे। अब बारह में से एक गया कितना हो जाएगा, ग्यारह, ग्यारह और चार कितना हो जाएगा पंद्रह। तो स्टूडेंट्स यही हमको प्रूफ करना है। तो ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, बेहतरीन क्वेश्चन है, आप इसको सही तरीके देखिए बहुत शॉर्ट तरीके से।